हेलो स्टूडेंट, मैं Saurabh KOHLI आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज हम चर्चा करने वाले हैं सोशल साइंस यानी कि SST class9thworksheet number 95, डेट है 25 फरवरी 2022 और चर्चा करेंगे चैप्टर 3 history में से नाजीवाद और हिटलर का उदय यानी कि Nazism and the rise of Hitler. Map work के द्वारा देखेंगे एक्सिस पावर्स के बारे में। इसको शुरू करने से पहले जो कोई भी हमारे चैनल के साथ नया जुड़ा हो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल वाले बटन को जरूर प्रेस कर दे ताकि सारी नोटिफिकेशन आप तक जरूर मिल सके। और जिन्होंने पहले से ही कर रखा है उनका धन्यवाद। आगे देखते हैं हम एक्सिस पावर्स की हम बात करेंगे। एक्सिस पावर मतलब बच्चों धुरी शक्तियां, धुरी राष्ट्र, धुरी शक्तियां। एक्सिस पावर धुरी शक्तियां यानी कि जर्मनी, इटली और जापान का गुट, इन तीनों का गुट को हम क्या कहते हैं? धुरी शक्तियां, एक्सिस पावर। अब एक्सिस पावर हम तो समझ गए, वर्सेस कौन थे, कौन कौन से देश थे जो थे एलाइड पावर्स यानी कि मित्र राष्ट्र। मित्र राष्ट्र कौन कौन से थे? मित्र राष्ट्र थे आपके ब्रिटेन, फ्रांस और यूएसए। आप देखिए एक तरफ इनका गुट है और एक तरफ इनका गुट है। ये मित्र राष्ट्र थे, इनको हम इंग्लिश में एलाइड पावर्स बोलते हैं। और ये एक्सिस पावर्स, दूसरी तरफ एक्सिस पावर्स है जिनको हम धुरी राष्ट्र बोलते हैं यानी कि धुरी शक्तियां। अब वर्ल्ड के मैप में, वर्ल्ड के पॉलिटिकल मैप में इनकी हमें पोजीशन बतानी है, कौन कौन किस जगह है। ये देखिए, ये हमारा भारत है, इधर हम सी पे लगाएंगे, सी पे हम जापान लिखेंगे, ये जापान हो गया बच्चों। ठीक है बच्चों, ये जापान है। और ये हमारा ऊपर की तरफ आ गया बच्चों जर्मनी, और नीचे की तरफ आ गया बच्चों हमारा इटली। तो ये तीनों मित्र राष्ट्र हो गए बच्चों। इस तरह से देखें, जर्मनी, जर्मनी, इटली और जापान। तो ये तीनों बच्चों मित्र राष्ट्र हो गए। और मैंने आपको बता ही दिया था इनकी अपनी गुट था जिनको हम क्या जानते थे, जिस नाम से एक्सिस पावर यानी कि धुरी शक्तियों के नाम से जानते थे। और इनके अपोजिट जो थे मित्र राष्ट्र थे ब्रिटेन, फ्रांस और यूएसए, जो कि दूसरे विश्व युद्ध में जाके ये दोनों उभरे थे गुट। तो इस प्रकार बच्चों ये हमारे worksheet कंप्लीट होती है। आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।